दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं धातु पौष्टिक चूर्ण के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जब आपका धातु है वो पौष्टिकता अपनी खो देता है तब वह स्वप्न दोष के रूप में या चिपचिपा पानी के रूप में या फिर अन्य किसी माध्यम से आपके शरीर से बाहर निकलना चालू हो जाता है। इसी को दोस्तों धातु रोग, स्वप्न दोष या चिपचिपा पानी टाइप की जो समस्या होती है उसे धातु रोग कहते हैं। तो दोस्तों इसकी एक एक कड़ी आपको समझाता हूँ और इसमें किस प्रकार की जो दवाई है वो काम करती है। तो सबसे पहले दोस्तों ये होता है कि जब हमारी उम्र होती है सोलह सत्रह साल की, तब हमारा वीर्य परिपक्व अवस्था में पहुँच पहुँचने लगता है, लेकिन किन्हीं अपरिहार्य कारणों से हम अपने वीर्य को बर्बाद कर देते हैं, जिसके कारण हमको स्वप्न दोष, चिपचिपा पानी या धात की प्रॉब्लम होनी चालू हो जाती है। तो दोस्तों वीर्य जब पौष्टिकता खत्म हो, कर देता है या अपनी पौष्टिकता को खो देता है तब ये समस्या चालू होती है। तो इन सारी पौष्टिकता को वापस पाने के लिए ये जो चूर्ण है ये धातु पौष्टिक चूर्ण है और ये आपके शरीर पर किस प्रकार से काम करता है मैं आपको एक एक इसकी डिटेल बताऊंगा। इसमें अश्वगंधा है, शतावर है, शालम पंजा है, विदारी कंद है, यानी कि वो चीज़ जो आपकी पौष्टिकता को बरकरार रखता है और आपके यौन संबंधी बीमारी को दूर करता है, वो सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड है। तो दोस्तों इसका आपको उपयोग कैसे करना है, दोस्तों ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा धातु पौष्टिक चूर्ण। इसकी कीमत मान लो एक सौ अस्सी रुपये है दोस्तों, और आपको इसका मात्र दस दिन तक इस्तेमाल करना है। दस दिन में आपका रिजल्ट प्रतीत होगा। दोस्तों एक बात और बता देना चाहता हूं कि आप जब इस दवाई को यूज़ कर रहे हो तब आपको मीट और मांस मसाला और खट्टी चीज़ें को अवॉइड करना है, क्योंकि खट्टी चीज़ें आपकी यौन क्रियाओं पर विपरीत प्रभाव डालती है। तो इसलिए आपको इन चीज़ों को अवॉइड करना है और मात्र पंद्रह दिन तक इसका सेवन करना है। पंद्रह दिनों के बाद आपको काफ़ी महत्वपूर्ण और असरकारक रिजल्ट आपको प्रतीत होगा और आपकी जीवन जो है वो बेहतर बनेगी। तो दोस्तों ये आपको किस किस प्रकार से लेना है और किन किन बीमारी में लेना है, जैसे कि मैं बता देता हूँ कि जिन लोगों को इंद्रियों में तनाव नहीं आता है, लिंग में तनाव नहीं आता है, सेक्स इच्छा में कमी होती है, shighrpatan की समस्या होती है, या फिर ज़्यादा देर तक वीर्य को रोक नहीं पाते हैं इत्यादि किसी भी प्रकार की अगर आपको समस्या है तो इसका यूज़ ज़रूर कीजिए। दोस्तों इसका सेवन आपको बहुत ही ईजी तरीके से करना है। ये चम्मच पाउडर फॉर्म में भी आता है और टेबलेट फॉर्म में भी आता है। अगर आपको टेबलेट फॉर्म में लेना है तो टेबलेट फॉर्म में ले सकते हैं, अगर आपको चम्मच फॉर्म में लेना है, पाउडर फॉर्म में लेना है तो पाउडर फॉर्म में ले सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार ये आपका जो जीवन है, जो धातु रोग के कारण जो लोग परेशान हैं उनके लिए एक वरदान साबित होगा। दोस्तों बस इसका परहेज के साथ आपको यूज़ करना है। परहेज आपको मैंने बता दिए हैं और ये आपकी समस्या को ख़त्म कर देगा। तो इस प्रकार दोस्तों ये वाला प्रोडक्ट आप एक बार यूज़ करके देखिए और अपने जीवन को नई ऊर्जा से भरिए। तो दोस्तों इस प्रकार की जो दवाई है वो मूलतः है, उसका जो मेन उद्देश्य होता है वो बनाई इसीलिए है कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाए।
दोस्तों यहाँ पे एक बात और बता देना चाहता हूँ कि कई लोगों की अलग अलग तासीर होती है, अलग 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 शरीर की क्षमता होती है, अलग अलग शरीर का मेंटेनेंस होता है। तो इस प्रकार दोस्तों किसी के ऊपर ये दवाई काम ना करे तो बुरा ना मानिएगा, क्योंकि दोस्तों सबकी तासीर अलग होती है, सबकी प्रवृत्ति अलग होती है। तो इसलिए दोस्तों किन्हीं कुछ लोगों के ऊपर काम कर भी सकता है और कुछ लोगों के ऊपर काम नहीं कर सकता है। दूसरी बात यह आती है दोस्तों, जिन लोगों की पाचन शक्ति मजबूत है उसे अत्यधिक प्रभाव डालती है, जिन लोगों की पाचन शक्ति कमज़ोर है उनको थोड़ा कम प्रभाव डालती है। तो दोस्तों ये आपके शरीर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका शरीर उसे कितना एब्जॉर्ब कर पाता है। तो दोस्तों इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपका शरीर उसे एडजस्ट करने के लिए काबिल है या नहीं है। तो दोस्तों दवाई बहुत अच्छी है, आप इसे ज़रूर एक बार यूज़ करिएगा दोस्तों। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप चैनल पर कमेंट करके मुझे बताएगा दोस्तों। आपकी सारी समस्याओं का समाधान ऑनलाइन मैं कमेंट के माध्यम से देना चाहूँगा दोस्तों। इस प्रकार की वीडियो और पाने के लिए बेल आइकन पर प्रेस कीजिएगा और नोटिफिकेशन को ऑन कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.